Hello guys and welcome back to Shikha classes. In this video we are going to understand a short story The Basement Room written by Henry Graham Greene. Basement word का वैसे मतलब होता है अंडरग्राउंड, तो basement room means an underground room. इससे पहले कि स्टोरी को हम प्रोग्रेस करें, Henry Graham Greene यानी कि राइटर के बारे में हम कुछ चीज़ें जान लेते हैं और इनसे रिलेटेड भी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं, जैसे when was the writer born? 1904. When did he die? 1991. He was a great English writer and journalist as well. इनके राइटिंग में मेनली दो चीज़ें ज़्यादातर कवर होती हैं, एक सीरियस कैथोलिक नॉवेल्स और दूसरा थ्रिलर्स। इन्होंने शॉर्ट स्टोरीज भी लिखी हैं और ये जो शॉर्ट स्टोरी हम पढ़ने जा रहे हैं ये पहली बार इनके 1954 कलेक्शन में पब्लिश हुआ था। शॉर्ट स्टोरी के कलेक्शन का नाम था 21 स्टोरीज़। ये कहानी थर्ड पर्सन नैरेटिव में लिखी गई है, मतलब कि स्टोरी में सभी कैरेक्टर्स थर्ड पर्सन से रेफ़र किए जाएंगे, ही, शी, दे, इस तरह से। और जो नैरेटर है स्टोरी का, वो स्टोरी का कैरेक्टर नहीं है, वो स्टोरी का पार्ट नहीं है, वो एक ओमनिशिएंट व्यू होल्ड करता है, वो एक बर्ड्स आई व्यू होल्ड करता है। इस स्टोरी का प्रोटागोनिस्ट है Philip. Philip जब सेवन इयर्स ओल्ड रहता है तो उसके पेरेंट्स पंद्रह दिन की छुट्टी यानी फोर्ट नाइट्स हॉलीडे में चले जाते हैं और बच्चों को संभालने के लिए जो नर्स होती हैं वो Philip की प्रेजेंट नहीं होती, क्योंकि पुरानी नर्स नौकरी छोड़ चुकी रहती हैं और नई नर्स आई नहीं रहती हैं। और इस दौरान Philip लेंस अपने घर में अकेला होता है। हाँ, उसके साथ घर का बटलर Mr.Baines और उसकी वाइफ मिसेस बेन्स प्रेजेंट होती हैं। उस सात साल के बच्चे के साथ कुछ ऐसा हो जाता है, वो कुछ ऐसा देख लेता है कि उसका लोगों पर से भरोसा उठ जाता है, वो लोगों के साथ ट्रस्ट रिलेशन मेंटेन नहीं कर पाता है। और इस वजह से वो सेवन साल का था उस वक्त, और साठ साल बाद यानी जब वो सिक्सटी सेवन ईयर्स ओल्ड हो जाता है, वो अपने डेथ बेड पर प्रेजेंट है और उस वक्त भी वो किसी के साथ रिलेशन ढंग से मेंटेन नहीं कर सका है, जिसके वजह से उसके साथ कोई भी नहीं है वहाँ, सिर्फ उसकी सेक्रेटरी प्रेजेंट है। और आज भी जब वो उन पुराने इंसिडेंट्स को याद करता है तो उसका माइंड पागल जैसा हो जाता है, वो ट्रोमेटिक एक्सपीरियंस उसके माइंड में फिर से आ जाता है, वो सारे कन्फ्यूजन्स जो तब हुए थे जब वो सात साल का एक छोटा बच्चा था। ग्राहम ग्रीन ने बहुत वाइजफुली सिंबल्स को यूज़ किया है इस स्टोरी में और थोड़ा बहुत सस्पेंस भी है।
जिस घर का जिक्र हुआ है इस स्टोरी में दैट इज़ बेलग्रेविया हाउस. वैसे बेलग्रेविया एक डिस्ट्रिक्ट भी है सेंट्रल लंदन में। स्टोरी कुछ इस तरह से शुरू होती है कि जब घर का फ्रंट डोर बंद हो जाता है और Philip के पेरेंट्स जिस गाड़ी से छुट्टियों पर जा रहे हैं उस गाड़ी के इंजन की आवाज़ कम होते होते गायब हो जाती है, तब फिलिप्स को थोड़ा अजीब लगता है कि वो इस घर में अकेला रह गया है Mr.Baines और मिसेस बेन्स के साथ। लेकिन फिर सडनली वो रियलाइज़ करता है कि इस अकेलेपन के साथ एक फ्रीडम आया है, अब वो इस घर में जहाँ चाहे वहाँ जा सकता है। ना इस स्टोरी में यूज़ किया गया है ग्रीन बेस डोर, मतलब होता है कि एक ऐसा दरवाज़ा जो सर्वेंट्स क्वार्टर को फैमिली के लिविंग ग्राउंड से अलग करता है। आज तक Philip को उस सर्वेंट्स क्वार्टर में जाने की परमिशन नहीं थी, यानी ग्रीन बेस डोर के आगे जाने की परमिशन नहीं थी, basement room में जाने की परमिशन नहीं थी। लेकिन आज जब उसके गार्जियंस प्रेजेंट नहीं है, उसकी नर्स नहीं है, तो वो उसके अंदर भी जा सकता है। So that green baize door acts as a symbol that separates innocence and knowledge, love and hatred, child and adult. और अपने पेरेंट्स के एब्सेंस में जब वो अपने सर्वेंट से जाके मिक्सअप होता है तो कहीं ना कहीं उसकी ज़िंदगी इससे जुड़ जाती है, वो एक एडल्ट लाइफ में एंटर कर जाता है और वो इतना बड़ा अभी तक नहीं होता है कि वो उस एडल्ट लाइफ के प्रॉब्लम्स को, डुप्लिसिटी को एक्सेप्ट कर सके। मिसेस बेन्स को शो किया गया है स्टोरी में, एक बहुत ही बोरिंग लेडी जो अपने काम तो बहुत अच्छे से करती हैं लेकिन उनके लाइफ में कोई मस्ती नहीं है। मिसेस बेन्स के मालिक लोग पंद्रह दिन की छुट्टी पे गए हैं तो वो घर के जितने भी चेयर्स हैं, फर्नीचर हैं, सबको वो डस्ट शीट्स से कवर कर रही है ताकि धूल ना पड़े, कर्टन्स वगैरह सब कुछ वो क्लीन करने के लिए हटा रही हैं। Philip लेन उस ग्रीन बेस डोर को खोलता है और पैंट्री में एंटर करता है। वहाँ देखता है कि Mr.Baines प्रेजेंट नहीं है। तब वो पहली बार basement room में एंटर करने जाता है जहाँ पे Mr.Baines रहते हैं। अगर देखता है कि बेन्स बड़े आराम से बैठकर न्यूज़पेपर पढ़ रहा है और जब Philip एंटर करता है तो बेन्स उसे बोलता है आओ आओ आराम से यहाँ पर बैठो। इस हाफ पास्ट इलेवन मीन्स सुबह के साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। तो यूजुअली ऐसे घरों में जो बच्चे होते हैं उन्हें बहुत रूटीन से खाना दिया जाता है, बीच बीच में कुछ भी स्वीट्स वगैरह खाने की परमिशन नहीं मिलती है। और आज जब वो बेन्स के कमरे में गया है तो वो उसे कहता है जब आए हो तो चलो एंजॉय करते हैं, मैं तुम्हें डंडी केक खिलाता हूँ और जिंजर बियर पिलाता हूँ। Dundee cake is actually a Scottish fruit cake और जिंजर बियर में अल्कोहल नहीं होता। Philip काफ़ी खुश था Mr.Baines के साथ। Mr.Baines पहले अफ्रीका में काम करते होते हैं।
वो Philip को कुछ ओल्ड कोस्टर्स की कहानी सुनाते हैं। Philip अपने डंडी केक को हाथ में लेता है और पूरे कमरे में आराम से घूम घूम के खाता है। उसे रोकने वाला, मैनर्स सिखाने वाला, टोकने वाला कोई भी नहीं था वहाँ पर, और वो अपने इस फ्रीडम को काफ़ी इंजॉय कर रहा था। वो Mr.Baines को भी काफ़ी पसंद करता है क्योंकि वो उसे कभी भी मास्टर Philip करके ऐसे इज्जत से नहीं बुलाते, वो उसे प्यार से फिल बोलते हैं या फिर Philip बोलते हैं। लेकिन मिसेस बेन्स हमेशा उसे जो उसका ओहदा था उस हिसाब से उसे मास्टर Philip बोलते हैं क्योंकि वो उनके मालिक का बेटा था। वो केक खा रहा था और जिंजर बियर पी रहा था, तभी मिसेस बेन्स घुस जाती हैं और Philip को डांटती हैं, मास्टर Philip आप खाने के टाइम के बीच में भी कुछ खा रहे हैं। मिसेस बेन्स जब भी ऊपर से सफाई करके आती थी तो जो भी ट्यूब्स होते थे, जैसे कि पेस्ट के ट्यूब्स, क्रीम्स के ट्यूब, सबको उठा करके नीचे ले आती थी और उसमें से जो कुछ उनके काम का होता था वो निकाल कर रख लेती थी और बाकी सारे ट्यूब्स वो डस्टबिन में डाल देती थी। वो Philip को बोलती हैं कि चलो जाओ नर्सरी में जाओ। नर्सरी एक ऐसे कमरे को कहते हैं जो स्पेशली बच्चों के रहने के लिए डिज़ाइन किया जाता है। मिसेस बेन्स डांट रही होती है Mr.Baines को कि तुम इस बच्चे को क्यों बर्बाद कर रहे हो, चलो जाओ अब कुछ काम करो। वो सोचता है फिलिप्स कि काश मिसेस बेन्स भी घर से चली जाती, फिर मैं और Mr.Baines दिन भर मस्ती करते घर में। उसको अपने मैकेनो सेट से भी खेलने का मन नहीं कर रहा है। एक्चुअली मैकेनो सेट्स में कुछ चीज़ें होती हैं जिसको जोड़ करके हम अलग-अलग डिज़ाइंस बना सकते हैं। मीन्स बच्चे की क्रिएटिविटी स्किल्स को बढ़ाने की तैयारी की जाती है उसको यूज़ करके। फिलिप्स को ऐसा लगता है कि अब जब घर में कोई नहीं तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि मैं Mr.Baines का अच्छे से ख्याल रखूं। फिर लंच का टाइम होता और मिसेस बेन्स काफ़ी प्यार से Philip को बुलाती हैं, उसे मीट खिलाती हैं। वो स्वभाव से तो बहुत कड़वी रहती हैं, ख़राब रहती हैं, she was very सावर, लेकिन वो मिठाइयाँ, मीठी चीज़ें बहुत अच्छी बनाती हैं, चाहे वो जैम्स हो, पुडिंग हो। Philip फिर बेन्स को कहता है कि सुनो ना, आज दोपहर में मुझे बाहर घुमाने ले जाओगे, टहलाने ले जाओगे। बेन्स Philip को डांटती हैं और कहती है कि नहीं, आप बाहर नहीं जाएंगे, आप जाके अपने रूम में आराम करेंगे। Philip कहता है कि नहीं, मैं बाहर जाऊंगा Mr.Baines के साथ, मैं घर पर नहीं रहूंगा, और वो मेन गेट की तरफ बढ़ता है। तभी मिसेस बेन्स उसके सामने जल्दी से खड़ी हो जाती है और बोलती है कि नहीं, आप बाहर नहीं जाएंगे। उसके हाथ को पकड़ के घुमा देती हैं और उसे खींच कर ऊपर ले जाने की कोशिश करती हैं। Mr.Baines जब Philip के तरफ से कुछ बोलना चाहता है तो वो उसे भी डांट देती हैं। Philip कहता है मिसेस बेन्स से, I hate you, मैं आपसे नफरत करता हूँ। और मिसेस बेन्स बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती हैं कि ये सारी बातें आपके फादर एंड मदर सुनेंगे तो उन्हें कितना बुरा लगेगा, आप सॉरी बोलोगे। और फिर ये सारे इन लोगों के बीच ये बहस होती है और Philip ये देखकर खुश हो जाता है कि फाइनली उसका रास्ता मिसेस बेन्स छोड़ देती हैं, उसे बाहर जाने देती हैं। वो जब घर से बाहर निकलता है तो वो देखता है कि शॉप की खिड़कियों पे पिंक शुगर केक्स थे, सॉसेजेस थे, पर थोड़ा चलते चलते वो थक जाता है और उसे ज़्यादा बहुत रास्ते की जानकारी भी नहीं रहती। वो आज तक कभी अकेले निकला भी नहीं होता है। Philip को रोड क्रॉस करने में भी डर लगता है और इसीलिए पहले वो सीधा थोड़ा आगे जाता है और फिर लौटने लगता है उसी रास्ते में। वो लगभग घर पहुंचने ही वाला रहता है कि उसे एक जगह पे बेंस बैठा हुआ दिखाई देता है, एक डिफरेंट बेंस जो एकदम निर्भीक था, बहुत खुश था और उसके साथ एक लड़की भी रहती है। इसके मन में एक बदमाशी सूझती है। बेंस, और जैसे ही Mr.Baines को लगता है कि उसकी वाइफ पीछे खड़ी है, वो अचानक से बहुत घबरा जाता है और फिलिप्स को देखकर उसे थोड़ा सुकून होता है। नाउ फिलिप्स को नहीं पता कि वो लड़की कौन थी। वो लड़की थोड़ी यंग रहती है और अपने फेस पे कुछ पाउडर वगैरह लगा रही होती है। उसे लगता है कि Mr.Baines की ये नीस है, भतीजी है, और इसलिए वो उससे पूछता है ये आपकी नीस है? तो Mr.Baines झूठ कह देता है कि हाँ। Mr.Baines Philip को पिंक शुगर केक खिलाते हैं। एक्चुअली यही pink sugar cake Mr.Baines को फंसा भी देता है। और वो जो लड़की उनके साथ रहती उनकी गर्लफ्रेंड रहती है और उस लड़की का नाम रहता है एमी। घर लौटते वक्त Mr.Baines Philip से कहता है कि देखो बच्चे, मैं तुम्हें झूठ बोलने को नहीं कह रहा हूँ, मैं बस इतना कह रहा हूँ कि ये बात अपनी मिसेस बेन्स को मत बतलाना कि, कि तुमने किसी लड़की को मेरे साथ देखा था। अब जैसे ही बेन्स और Philip घर के एकदम नज़दीक आ जाते हैं, Philip को बहुत घबराहट होने लगती है। वैसे बात कुछ बड़ी रहती नहीं है, पर वो बच्चा रहता है और उसने आज तक कभी भी कोई बात उसे छिपानी हो ऐसा करके उसने कभी कुछ किया नहीं था, और इसलिए वो मिसेस बेन्स से ऐसे भी बहुत डरता है और अभी भी उसे थोड़ा डर लग रहा होता है। तो वो कहता है बेन्स को कि सुनो ना, चलते हैं हम लोग थोड़ा पार्क में घूम के आते हैं, अभी भी बहुत शाम नहीं हुई है। तो Mr.Baines कहता है कि देखो उस, उस ऊपर में देखो पर्दों के बीच में से वो झांक रही है, मतलब उसको चुपचाप ये चीज़ वो शेयर करता है और मिसेस बेन्स को ऐसा बिल्कुल पता नहीं चलने देता कि ये उनको देख चुका है। कहता है कि इसमें डरने वाली क्या बात है फिल, हम लोग घर के अंदर जैसे ही घुसेंगे तुम दौड़ के सीढ़ियों से ऊपर अपने कमरे में चले जाना। और बिल्कुल ऐसा ही होता है, जैसे ही ये लोग घर में घुसते हैं Philip दौड़ता हुआ अपने नर्सरी में चला जाता है। वहाँ वो देखता है कि उसका सपर प्रेजेंट है, उसका रात का खाना, शाम का खाना प्रेजेंट है, जिसमें एक ग्लास दूध रहता है, piece of bread and butter रहता है, स्वीट बिस्किट और लिटिल कोल्ड क्वींस पुडिंग रहता है। फिलिप्स की सारी भूख मर चुकी होती है, उसके अंदर घबराहट हो रही होती है। वो सारा खाना फिनिश भी नहीं करता, वो सिर्फ दूध पी लेता है और बिस्किट खा लेता है। और वो बहुत सुनने की कोशिश कर रहा होता है कि नीचे सर्वेंट्स क्वार्टर में क्या बात हो रही है मिस्टर और मिसेस बेन्स के बीच में, लेकिन उसे कुछ सुनाई नहीं देता। और वैसे भी मिसेस बेन्स एक अच्छी सर्वेंट रहती हैं, इसलिए उनको हैबिट होता है धीरे बोलने का, और वो बहुत सॉफ्टली वॉक भी करती हैं। मिसेस बेन्स फिर अंदर आती हैं बच्चे के नर्सरी में और वो थोड़े भी ख़राब मूड में नहीं रहती हैं। वो बहुत हंसते हुए बोलती हैं कि चलो अच्छा हुआ तुम बाहर टहल आए, और ये भी अच्छा हुआ कि तुम्हें बेन्स बाहर मिल गया, वरना अगर तुम्हारे पेरेंट्स को पता चलता कि तुम अकेले बाहर टहलने निकल गए हो तो उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता।
और वो रात के कपड़े निकालती हैं बच्चे के लिए। Philip से कहती हैं कि अच्छा सुनो, तुमने तो सपर ही नहीं फिनिश किया, थोड़ा सा पुडिंग और खा लो, मैं उसमें थोड़ा जैम डाल देती हूँ। फिलिप्स कहता नहीं नहीं रहने दीजिए मिसेस बेन्स। मिसेस बेन्स Philip से कहती है और आपने कुछ इधर उधर खाया तो नहीं, डस्टबिन में से कोई वेस्ट पेपर उठाया तो नहीं? Philip कहता है कि नहीं नहीं, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। और फिर वो Philip के शोल्डर पे ऐसे हाथ रखती है और कहती है ऑफकोर्स मुझे पता था आपने नहीं किया होगा। और जैसे उसके शोल्डर पे हाथ रखती है, उसके हाथ में पिंक शुगर का एक टुकड़ा आ जाता है। वो कहती है कि अच्छा अब मुझे समझ में आया आपकी भूख कहाँ चली गई, आप बाहर जा कर के पिंक शुगर केक खाए हैं, क्या आपकी पॉकेट मनी इसीलिए आपके पेरेंट्स देते हैं? और वो बोलता है कि नहीं नहीं, मैंने अपने पॉकेट मनी को खर्च नहीं किया है। वो उस पिंक शुगर जो उनके हाथ में रहता है उसको टेस्ट करती है और बोलती है नहीं ये बिल्कुल वही उसी का टुकड़ा है। वो कहता है कि नहीं मैंने नहीं खरीदा था, उन लोगों ने मुझे खिलाया था, मेरा मतलब है कि Mr.Baines ने मुझे खिलाया था। अब ये उन लोग पे जाके फंस जाती है कि अब वो Philip के पीछे पड़ जाती है कि सच बोलो Mr.Baines किसके साथ थे, ये उन लोग कौन हैं। अब आफ्टर ऑल Philip रहता तो एक बच्चा ही है, वो बेन्स के सीक्रेट को नहीं रख पाता है और वो मन में सोचता है इन बड़े लोगों की दुनिया बहुत मुश्किल है। अब उसे समझ में आ रहा है कि उसमें आज़ादी तो है पर बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, बहुत सारी मुश्किलें भी हैं। Mr.Baines को मुझसे ये राज शेयर ही नहीं करना चाहिए था क्योंकि बड़ों की दुनिया में मुझे उन्हें घसीटना ही नहीं चाहिए था। और वो मिसेस बेन्स से इतना डर जाता है कि वो सारी बातें बता देता है। वो ये भी कहता है कि उसके साथ बहुत खुश थे Mr.Baines, मिसेस बेन्स आप बहुत बुरी हैं और वो आपके साथ कभी भी खुश नहीं रह पाते हैं, और हाँ वो उनकी भतीजी है, नीस है। फिर मिसेस बेन्स Philip के प्रॉब्लम को और बढ़ा देती है। वो उससे कहती है कि सुनो Philip, बहुत प्यार से बात करती है कि मैं तुम्हें एक मैकेनो सेट ला करके दूंगी, बस मुझसे प्रॉमिस करो कि Mr.Baines के सारे राज तुमने मुझसे शेयर कर दिए हैं, ये बात तुम उनको जा कर के नहीं बताओगे कि अब मुझे सब कुछ पता है, ये सारी बातें अब हम दोनों के बीच की सीक्रेट है। अब Philip कुछ और ये सब सोच नहीं सकता था, वो बस इन सब चीज़ों से बाहर निकलना चाहता था। और हाँ, मैकेनो सेट से वो आज के बाद कभी नहीं खेल सका। राइटर ये बताना चाह रहे हैं कि इस एक्सपीरियंस का, इस इंसिडेंट का उसके लाइफ पर ऐसा ख़राब प्रभाव पड़ा कि वो बहुत बड़ा भी हो गया और वो कभी मैकेनो सेट यूज़ नहीं किया, मतलब कि उसके अंदर की क्रिएटिविटी ख़त्म हो गई। मैकेनो सेट रिप्रेजेंट करता है क्रिएटिविटी को और मैकेनो सेट यूज़ न करना रिप्रेजेंट करता है end of Philip's creativity. Phillips इन सभी बातों को अपने मन से निकालना चाहता है और वो चुपचाप अपने बेड में घुस करके सो जाता है। अगले दिन बहुत ही सुबह उसकी थोड़ी नींद खुलती है, Mr.Baines उसको उठा रहे हैं और वो किसी केन के ऊपर बार-बार पीट रहे हैं। यहाँ पर एक फ्रेज़ यूज़ हुआ है, बीटिंग अ टैटू, मीन्स किसी चीज़ को कॉन्टिन्यूसली हिट करना।
वो बहुत खुशी खुशी उठा रहा है Philip को और कह रहा है, बहुत खुशी की बात है, उठो, मिसेस बेंस जा चुकी हैं, उनकी माँ मरने वाली है, उनकी तबीयत बहुत ख़राब है और उन्हीं के पास वो चली गई हैं, अब पूरा दिन हम इंजॉय करेंगे। वैसे तो Philip Mr. Baines को बहुत पसंद करता है, लेकिन वो उन पर नाराज़ हो रहा है कि आप मुझे इतना सुबह क्यों उठा दिए। एक तरफ Philip को ये देखकर खुशी हो रही थी कि बेंस खुश है, तो दूसरी तरफ उसे डर लग रहा था कि अब बेंस का क्या होगा, पता नहीं मिसेस बेंस क्या करेंगी उसके साथ, और मैं बेंस को ये बता भी नहीं सकता कि उसका सीक्रेट मैं अपने पास नहीं रख सका। अब उसको इस नई ज़िंदगी से एक डर भी हो रहा था और उसकी तरफ वो जाना भी चाहता था। इन बड़ों की ज़िंदगी की आज़ादी को वो एंजॉय भी करना चाहता था, पर उनकी कॉम्प्लेक्सिटीज से इसे डर भी लग रहा था। फर्दर Mr. Baines Philip को कहता है कि तुम जल्दी से तैयार होकर नीचे आ जाओ और फिर जहाँ पे सारे लेटर्स आते हैं वहाँ पर देखना कि कोई लेटर आया है कि नहीं, वो लेकर के मेरे पास आना, तब तक मैं सॉसेजेस कुक कर लेता हूँ। उसके बाद बेंस और Philip घूमने निकल गए। वो पार्क गए, उसके बाद कॉर्नर हाउस जाके उन लोगों ने लंच किया। वैसे तो बेंस खुद अगर अकेले जाता तो वो यॉर्क बार में जाना चाहता और वहाँ पर एक ग्लास स्टाउट और ऑयस्टर्स लेना चाहता, पर Philip के खातिर ही वो उस कॉर्नर हाउस में रुका और वहाँ पर उन लोगों ने लंच किया। फिर बेंस Philip को लेकर के ज़ू गया और फिर बस से वो लोग वापस लौट रहे थे। शाम हो चुकी थी लेकिन रोशनी फिर भी थी, अंधेरा पूरी तरह नहीं हुआ था। आज Mr. Baines बहुत ज़्यादा खुश थे, उन्हें किसी से कोई जेलसी नहीं थी। फिर वो जिस बस से घर लौट रहे थे Mr. Baines और Philip, वो आर्टिलरी मेमोरियल के तरफ से होकर के गुजरा और फिर Philip पूछता है Mr. Baines से, क्या आपके पास रिवॉल्वर है? तो Mr. Baines बहुत रिस्पॉन्सिबल होके कहता है कि ऑफ कोर्स मेरे पास एक रिवॉल्वर है, वरना आजकल इस ज़माने में इतनी चोरियां होती हैं, इतनी बर्गलरीज होती हैं, उस वक्त तो तुम्हारे घर को प्रोटेक्ट करने के लिए ये रखना बहुत ज़रूरी है। और ये बात Philip को सुन करके बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसे बेंस का ये रिस्पॉन्सिबल वर्जन बहुत पसंद है। जहाँ बस रुकी और ये लोग उतरते, वहाँ पे Philip एक लड़की को देख करके बोलता है, अरे ये तो तुम्हारी नीस है। वो उस लड़की के वाइट रेनकोट को पहचान जाता है। रेनकोट के लिए जो वर्ड यूज़ हुआ है स्टोरी में, that is मैंकिटोश। उस लड़की को देख करके Philip को फिर से वो सारा कॉन्वर्सेशन याद आ जाता है जो मिसेस बेंस के साथ हुआ था, और वो सोचता है कि वहाँ पे लड़की फिर आ गई, ये अनलकी है। वो सारी बात Mr. Baines को बताने ही वाला रहता है कि फिर उसके दिमाग में एक बात आती है कि क्यों ना चीज़ें जैसी हैं वैसी ही छोड़ दी जाएं, क्यों Mr. Baines का मूड ख़राब करना, ये सारी बातें बताता है। उसके बाद घर जाकर के Mr. Baines वहाँ टेबल पे खाना रख रहे होते हैं, ginger pop, a flagon of harvest burgundy. Flagon कहते हैं एक लार्ज कंटेनर जिसमें ड्रिंक को सर्व किया जाता है। तो सॉसेजेस ये सब कुछ वो टेबल पे अरेंज कर रहे होते हैं और फिर Philip को कहते हैं कि फिल, ऊपर जाके देखो तो कोई मेल में कोई लेटर तो नहीं आया है।
वैसे तो शाम के बाद Philip को ऊपर जाने में अच्छा नहीं लगता तब तक जब तक कि सारी बत्तियां न जल जाएं, तो इसलिए वो जल्दी से दौड़े दौड़े जाता है। वहाँ पे पोस्टमैन लेटर रख के जा रहा होता है, वो लेटर लेता है और फिर उसे लेकर नीचे आता है। जब वो नीचे आता है तो देखता है कि Mr.Baines एमी को किस कर रहे हैं ड्रेसर के अगेंस्ट धक्का दे करके। और फिर Philip जाके बोलता है, Mr.Baines आपके लिए एक लेटर है। ये सुनकर बेंस का जैसे कि दिमाग ख़राब हो जाता है। वो बोलता है, देखा एमी, देखा, वो मेरा पीछा छोड़ेगी ही नहीं, लगता है वो आज रात को ही आ जाएगी, उसी का लेटर होगा, मुझे पता है। एमी बोलती है कि चिंता क्यों करते हो, वो आए या ना आए, डिनर तो हम करेंगे ही, डिनर कर लेते हैं। फिर भी वो लेटर को खोलता है, ऑफ कोर्स वो लेटर मिसेस बेंस का है, पर उसमें लिखा है कि वो कल रात से पहले वापस आने वाली नहीं है। और ये पढ़कर Mr.Baines का खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं रहता। ड्रिंक्स के बॉटल को खोलते हैं खुशी से, एमी को पकड़ते हैं और वापस से उसी ड्रेसर के अगेंस्ट उसे किस करने लगते हैं। एमी कहती है कि फिल है वहाँ पे, बच्चा है, उसके सामने ये सब मत करो। तो वो कहते हैं कि जाने दो, बच्चा है तो क्या हुआ, इसे भी एक दिन सीखना होगा। फिल आराम से खाना खा रहा था, उसे इस बात का डर था कि मिसेस बेंस कहीं गई नहीं है, वो यहीं कहीं इस कमरे के आसपास या घर में कहीं हैं और सही मौके का इंतज़ार कर रही हैं हमें पकड़ने के लिए, इसलिए वो बहुत घबराया हुआ था। वो देख रहा था कि एमी और Mr.Baines के बीच एक स्वीट रिलेशन है। Mr.Baines Philip से पूछता है, आह ये जो तुम खाना आज खा रहे हो ये मिल्क और बिस्किट से तो अच्छा है ना? फिल कहता है हाँ हाँ ये बहुत अच्छा खाना है। Mr.Baines एमी से कहता है अगर इस कमरे में तुम मेरे साथ होती तो कितना सुकून की ज़िंदगी होती हमारी। उसके बाद डिनर वगैरह हो जाता है। बेंस कहते हैं कि फिल अब तुम्हें सो जाना चाहिए, तुम्हारे सोने का वक्त हो गया है। और बच्चे का कमरा तो कुछ फ्लोर ऊपर रहता है, तो वो लोग दोनों साथ ही चल रहे होते हैं और सब जगह के स्विचेस को एक साथ ही दबा रहे होते हैं, ऑन कर रहे होते हैं, इंटीमेट मोमेंट साथ में बिता रहे होते हैं। वो लोग फिल के कपड़े बदल देते हैं, उसको बेड पे सुला देते हैं, नाइट लाइट जला देते हैं, बाकी लाइट्स ऑफ कर देते हैं, लेकिन हाँ वो लोग इसके पैर नहीं धुलाते, इसको ब्रश नहीं करवाते। फिर फिल सुकून से अपने बेड पर होता है और उसे उन दोनों की प्यार भरी बातें सुनाई देती हैं। धीरे-धीरे वो आवाज़ धुंधली होती चली जाती क्योंकि वो लोग इसके कमरे से दूर जाते हैं। तो और जैसे ही फिल अपनी आंखें बंद करता है उसे थोड़ी नींद आती कि उसे फिर से डरावने सपने आने लगते हैं। डर से वो जब आंखें खोलता है तो देखता है मिसेस बेंस सामने खड़ी हैं। वो बहुत घबरा जाता है और मिसेस बेंस बहुत धीरे से इससे पूछती हैं फुसफुसा करके, वो लोग कहाँ गए हैं तुम्हें पता है ना, बताओ फिलिप्स। मिसेस बेंस को यहाँ देखकर Philip बहुत घबरा जाता है और वो कुछ बोल ही नहीं पाता। बार बार मिसेस बेंस उसे बहुत टॉर्चरसली पूछ रही हैं, वो यहीं पर है ना, वो लड़की यहीं है ना। फिर जब Philip कुछ नहीं बोल पाता तो वो उसी पर नाराज़ हो जाती है और बोलती है कि मेरे साथ तुम धोखा करोगे, मैं तुम्हारे पापा को बोलूँगी। नहीं नहीं, मैं तुम्हारे पापा को नहीं बोलूँगी, एक बार उन दोनों को खोज लेती हूँ, फिर मैं तुम्हारा हिसाब खुद से करूँगी। अब वो घर तो बहुत बड़ा था और बहुत सारे कमरे थे, लेकिन हाँ कहीं हल्की हल्की सी दो लोगों की आवाज़ आ रही थी, एक विस्परिंग साउंड आ रहा था, वो दो लोग जो बहुत प्यार से आपस में साथ में सो रहे थे। और वो चुपचाप पैर दबाते हुए Philip के रूम के बाहर बिना किसी आवाज़ किए निकलती हैं। Philip को लग रहा था एज if वो मर जाए, वो ख़त्म हो जाए, वो उसे नहीं जीना चाहिए। और फिर उसके दिमाग में आता है कि नहीं, he owes a lot to Mr. Baines, after all उन्हीं के कारण वो आज ज़ू जा सका, जिंजर पॉप उसने लिया और बस राइड करते हुए वो घर आया। और जो शाम का रात का खाना उसने खाया वो भी बहुत डिलिशियस था, इसलिए उसे लगता है कि उसका भी Mr.Baines के प्रति कुछ फ़र्ज़ है। और जैसे मिसेस बेन्स की आदत होती है, वो बहुत पैर दबा दबा कर धीरे धीरे नीचे जा रही थी और रूम्स के नॉब्स को धीरे धीरे खोलकर चेक कर रही थी। वो एक्चुअली एमी को और Mr.Baines को साथ में पकड़ना चाहती थी। वो थोड़ा नीचे ही गई थी कि इधर Philip भी अपने कमरे से बाहर आ गया और ज़ोर ज़ोर से वो बेंस बेंस चिल्लाने लगा। उसको देखकर मिसेस बेंस को इतना गुस्सा आया कि वो कि वो तेज़ी से ऊपर आने लगी एज if वो Philip को कुछ नुकसान पहुंचाएगी। Philip बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और उसे देखकर उसके वही जो डरावने सपने हैं वो सब उसे याद आने लगते हैं। लेकिन उसके थोड़े ही आवाज़ देने पर बेंस कमरे के बाहर आ जाता है और मिसेस बेंस के ऊपर पहुंचने से पहले वो Philip के आगे खड़ा हो जाता है। और मिस्टर एंड मिसेस बेंस के बीच एक फिजिकल फाइट शुरू हो जाता है। Mr.Baines उसको कमर पे पूरा ज़ोर से पकड़ लेते हैं, कोई किसी को दांत काट रहा है, कोई किसी को धक्का दे रहा है, ऐसा लग रहा है एज if वो स्ट्रेंजर्स थे। और मिसेस बेंस के अंदर तो Mr.Baines के लिए काफ़ी नफरत भरी ही हुई थी। बीच इन्हीं लड़ाइयों के बीच मिसेस बेंस एकदम सीढ़ी के रेलिंग से दूर ऊपर से उड़ते हुए जैसे हॉल में जाकर के गिर जाती हैं। एक हाइट से वो गिरती हैं तो जाहिर सी बात है उनकी डेथ हो जाती है। Philip का ये सब देख करके बहुत मन डिस्टर्ब्ड हो जाता है और उसे समझ नहीं आता कि आखिर मिसेस बेंस वहाँ पर क्यों पड़ी हुई हैं, बिल्कुल स्थिर जैसे किताब में कोई फ़ोटो हो। और Mr.Baines उसी के पीछे पीछे हॉल में चला जाता है। तो इसे लगता है कि अब इस नर्क से, इस इतनी मुश्किल सिचुएशन से, इन बड़ों की दुनिया से निकल जाना ही आसान है और वो चुपचाप घर से बाहर निकल जाता है। उस वक्त उसे नहीं समझ में आता कि उसे खाने की भी ज़रूरत होगी, सोने की जगह की भी ज़रूरत होगी और बाहर बहुत ठंड होगी। इन वो नाइट सूट वाले पैजामाज में था और बेडरूम स्लीपर्स में था। वो घर से बाहर निकलता है और थोड़ा ही दूर जा कर के एक पेड़ के पीछे जा कर के छुप जाता है, ये सोचकर कि यहाँ उसे कोई भी नहीं ढूंढ पाएगा। कुछ देर के लिए Philip उस पार्क में रहा, लेकिन उसके बाद उसे लगने लगा कि अगर मिसेस बेंस यहाँ आ जाएगी तो इस 20 यार्ड के पार्क में मुझे आराम से ढूंढ लेंगे, और इसलिए वो वहाँ से भी निकल गया।
इधर ये दिखाता है कि बंगलो नंबर 48 जो Philip का घर होता है, उसका दरवाज़ा खुलता है, Mr.Baines बाहर निकलते हैं और साइड सब तरफ ऐसे देख लेते हैं और फिर इशारा से एमी को निकालते हैं और उसे जाने के लिए कहते हैं। ऐसा लगता है एज if उसे कोई ट्रेन पकड़ना है। फर्दर Philip मार्केट में और आगे निकल जाता है। वो देखता है कि वहाँ पे बहुत सारे शॉप्स हैं, होटल्स भी हैं वहाँ पर। वो आगे निकलता चला जाता है और वो हमेशा पुलिसमैन से डरता है। लेकिन अब जब एक घंटा बीत गया है और उसे पता भी नहीं चल रहा कि वो वापस घर लौट कर जाएगा कैसे, वो रास्ता भी नहीं समझ पा रहा है और उसे इस बात का भी डर लग रहा है कि पता नहीं घर जाने के बाद मिसेस बेंस मेरे साथ क्या करेंगी। अब उसके मन में ये आता है कि काश मुझे कोई पहचान ले, मुझे कोई पकड़ के मेरे घर पहुंचा दे, कोई पुलिसमैन मेरे सामने आ जाए जिसके साथ मैं घर जाऊं और जो मिसेस बेंस को हरा सके। Philip एक कांस्टेबल के बगल से जानबूझकर गुजरता है कि कांस्टेबल उसे पकड़ ले और वो उसके साथ घर जाए, और constable was a perfect match for Mrs Baines, मतलब वो मिसेस बेंस से झगड़ करके Philip को बचा सकता था। लेकिन कांस्टेबल ट्रैफिक कंट्रोल करने में इतना बिजी होता है कि वो Philip को नहीं देख पाता। एक वुमेन आती है और Philip को ऑफर करती है कि चलो बच्चे, मैं तुम्हें तुम्हारे घर तक पहुंचा देती हूँ। लेकिन Philip को उस औरत पे विश्वास नहीं होता। प्लस उसे ये भी लगता है कि मिसेस बेंस को टक्कर देने के लिए ये औरत काफ़ी नहीं है। और कुछ समय बाद एक पुलिसमैन का भी ध्यान इस पर जाता है और वो उसे पुलिस स्टेशन ले जाता है। उस पुलिस स्टेशन का जो जस्टिस है उसकी मूछें खूब मोटी-मोटी हैं, ऐसा लग रहा है उसे देखकर कि वो छह बच्चों का बाप हो जैसे। Philip को देखकर वो उसके लिए कंसर्न दिखाने की कोशिश करता है, पर शायद ऐसा बिल्कुल भी वो अंदर से फील नहीं करता है। वो कांस्टेबल को बोलता भी है कि आप जाओ और इस बच्चे के लिए एक ग्लास दूध लेकर के आओ। वो सोचता है कि घर पे कॉल करके बता दे कि उनका बच्चा यहाँ पर है और वो आ जाए अपने बच्चे को ले जाए। Philip चाहता है कि कोई पुलिस वाला उसे घर तक छोड़े। और Philip के एटीट्यूड को देखकर और जिस तरह से वो घबराहट में दूध पी रहा है ये सब देखकर उस कांस्टेबल को लगता है कि कुछ तो गड़बड़ है, there is something fishy. और वो उस बच्चे से पूछता है, अच्छा एक बात बताओ, तुम घर से क्यों भागे, तुम इतने घबराए हुए क्यों हो? और फिलिप्स बोलता है मुझे नहीं मालूम। तो कांस्टेबल बोलता है कि आखिर मालूम तो करना पड़ेगा ना कि तुम इतने घबराए क्यों हो, तुम घर से क्यों भागे। कांस्टेबल Philip को समझाता है कि तुम ही सोचो, तुम्हारे मदर फादर कितने एंग्शियस होंगे, कितने परेशान होंगे। Philip कहता है कि वो लोग तो है ही नहीं, वो लोग तो गए हुए हैं। फर्दर कांस्टेबल पूछता और तुम्हारी नर्स? तो बोलता है कि नहीं वो भी नहीं है। तो कांस्टेबल ये पूछता तो तुम किन के साथ अपने घर पे रह रहे हो? वो रोज़ आ गई है, वही ले जाएगी इस बच्चे को घर। लेकिन Philip कहता है कि नहीं, मुझे कांस्टेबल के साथ ही अपने घर जाना है। और वो कहता है कि ये काम एक वुमन का है और ये काम रोज़ ही करेगी, चलो तुम वैसे भी रोज़ कोई काम तो करती नहीं हो, you are a disgrace to the police force, तो अपने स्टॉकिंग्स को खींचो और बच्चे को जाओ घर लेकर के पहुंचा दो।
और रोज़ आगे बढ़ती है Philip को ले जाने के लिए, उसके घर पहुंचाने के लिए। तभी Philip कहता है कि नहीं, मैं उसके साथ नहीं जाऊंगा। और इन सारे कन्फ्यूजन्स के बीच में फ़ोन बजता है। उधर से आवाज़ आती है कि क्या आपके पास डॉक्टर है? हाउस नंबर 48 में एक महिला सीढ़ियों से गिर गई है और इमरजेंसी है। वो पूछता है कि क्या कंडीशन बहुत सीरियस है? और फिर कांस्टेबल Philip से बात करता है और उससे पूछता है कि तुम किसके साथ घर पे थे? Philip बताता है कि एक बटलर है। बोलता है उसका क्या नाम है? ये बताता है वो Mr.Baines हैं। फर्दर कांस्टेबल पूछता है कि क्या वो तुम्हें पसंद है, क्या वो तुम्हारे साथ अच्छा व्यवहार करते हैं? Philip कहता है कि हाँ, he is very good to me. Sergeant bar bar constable को कह रहा है कि तुम इससे ज़्यादा सवाल जवाब नहीं करो, मैं कह रहा हूँ ना कोई बुरा सपना आया होगा इसलिए वो इतना घबराया हुआ और कोई टेंशन की बात नहीं है। वैसे तो सर्जेंट को जब कॉल आया था तभी Mr.Baines उसे बता चुके थे कि सीढ़ियों से गिरकर वो औरत मर चुकी है, मीन्स मिसेस बेंस मर चुकी हैं, पर एक बच्चे के सामने वो डेथ वर्ड को यूज़ नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इशारों में ही बोला था, माउथ के लिपसिंग के थ्रू ही बोला था। लेकिन Philip समझ गया था कि मिसेस बेंस मर चुकी हैं और इसीलिए जब वो कांस्टेबल के साथ घर लौट रहा था तो वो बहुत घबरा रहा था क्योंकि वो मिसेस बेंस को मरा हुआ भी नहीं देखना चाहता था। रास्ते में इसी तरह बात करते करते कांस्टेबल Philip को उसके घर ले आता है और घर के गेट पे नॉक करता है, दरवाज़ा खुलता है। Philip ये बाहर से ही देख लेता है कि बेसमेंट के रूम का लाइट जल रहा है और उसे थोड़ा रिलीव्ड फील होता है। जैसे ही गेट खुलता है कांस्टेबल ये पूछता है Mr.Baines, और Mr.Baines कहता है हाँ जी बिल्कुल, और हाँ डॉक्टर भी आ गए हैं। मैं क्या बताऊँ, बेसमेंट की सीढ़ियों से वो उतर रही थी, अचानक से मुझे बहुत ज़ोर से आवाज़ आई, मैं तो इधर घर की तरफ था और जैसे ही मैं नीचे गया मैं देखा वो सीढ़ियों से गिर चुकी है एंड she was dead. और Mr.Baines Philip की तरफ देख करके एक जैसे एक कुत्ता जो है कुछ गलती कर देता है और बहुत छोटे से क्यूट सा फेस बनाकर अपने मालिक से माफ़ी मांगता है, बिल्कुल उसी तरह से Mr.Baines Philip को देख रहा था, एज if वो उससे कहना चाह रहा हो कि बस इस बार माफ़ कर दो, इस बार मेरा सीक्रेट तुम फिर से छिपा लो। कांस्टेबल कहता है Philip से कि चलो बच्चे तुम जाओ अपने कमरे में चले जाओ, पर Philip वहाँ से नहीं हटता है। Mr.Baines उससे कहते हैं कि Philip चलो तुम अपने कमरे में जाओ, यहाँ पर मत रहो। एक सेकंड के लिए सोचता है कि वो Mr.Baines को बचा ले, आफ्टर ऑल वो उससे बहुत प्यार करता है, लेकिन नहीं, अब वो कोई सीक्रेट नहीं रखना चाहता। आफ्टर ऑल इस सीक्रेट के जाल में, इस बड़ों की दुनिया में वो फंसा था Mr.Baines के कारण ही। लेकिन फिर वो सोचता है कि नहीं, Mr.Baines के वजह से उसने बहुत सारी मस्ती की, सॉसेजेस खाए, जू गया, बस राइड ली, लेकिन फिर उसका माइंड ना बहुत हैवी हो रहा था। ये सारे सीक्रेट्स को रखते रखते वो अब कुछ भी अपने माइंड में कैरी नहीं करना चाहता था। और बार-बार जब कांस्टेबल और Mr.Baines उससे कह रहे थे कि जाओ तुम अपने कमरे में चले जाओ, तो वो एक ही बार इरिटेटेड होके कहता है कि नहीं मैं वहाँ नहीं जाऊँगा, हॉल में वो पड़ी हुई होगी और उसे मैं नहीं देखना चाहता, मुझे डर लगता है। बस तुरंत कांस्टेबल मुड़ जाता है और Mr.Baines से कहता है इसका मतलब तुमने क्लियर किया सब कुछ, तुमने हॉल से उसकी डेड बॉडी को नीचे ले गए, तुमने सब कुछ मैसअप कर दिया, तुमने सारे सबूत मिटाने की जैसे कोशिश की हो, क्या तुम अकेले थे इन सब चीज़ों में?
बस तुरंत Philip बोलता कि नहीं नहीं, ये अकेला नहीं था, नहीं था, एमी भी थी इसके साथ। अब Mr.Baines के सारे राज खुल चुके हैं। वो बेसिकली एमी को ही प्रोटेक्ट करना चाहता था, लेकिन अब उसके पास प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ नहीं है और वो Philip की तरफ भी गुस्सा से नहीं देख रहा, उस पर भी वो गुस्सा नहीं कर सकता क्योंकि वो समझ रहा है कि आफ्टर ऑल है तो वो भी एक बच्चा ही। Philip जब सारी बातें बोल लेता है उसके बाद वो सो जाता है और अगले दिन जैसे एक बच्चे के साथ होता है उसके दिमाग में कुछ भी नहीं रहता, लेकिन उसके सबकॉन्शियस में वो बात बहुत गहराइयों से घुस जाती है। और आज भी जब वो अचानक से उठ जाता है बुरे सपने के साथ, या फिर वो थोड़ा सा भी अनकॉन्शियस सा होता है, हल्की नींद में जाता है, तो अचानक से कभी-कभी Mrs. Baines की वो हार्श आवाज़ इसके कानों में गूंजने लगती है। और आज भी जब वो 67 इयर्स का हो चुका है, डेथ बेड पे पड़ा हुआ है, तो वो घबराहट में उठ के यही पूछता है वो कौन है, एमी के बारे में कि आखिर वो कौन थी, वो कौन थी, और वो घबरा करके उठ जाता है। और 7 इयर्स ओल्ड बॉय के साथ जो वो एक्सपीरियंसेस हुए उसके कारण वो कोई भी एक ट्रस्टेबल रिलेशन नहीं बना पाता है, क्योंकि उसे लगता है he is bad at keeping secrets. आज वो मर रहा है और उसके बगल में सिर्फ उसकी सेक्रेटरी खड़ी है। Guys, this is the whole story. Hope आपको ये समझ में आया हो। Still, if you have any doubts, feel free to mention it in the comment box below. और हाँ, अगर आप मुझे फाइनेंशियल सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरा UPI ID नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसमें whatever amount you wish send कर सकते हैं। See you in the next video with a new topic. Till then, keep smiling, have wonderful days. और हाँ, अगर आपको नोट्स चाहिए JSSC CGL literature section से रिलेटेड या MCQs के PDF format में चाहिए तो आप काइंडली मुझे मेल कीजिए। नोट्स का प्राइस है रुपीज़ 150 एंड MCQs का प्राइस है rupees 100। If you like the video, hit the like button, share this video with your friends और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बगल के बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जैसे ही मैं नया वीडियो डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.